उत्तर प्रदेश के जनपद मैनपुरी के क्षेत्र में उस समय एक परिवार में कोहराम मच गया जब एक बालक की तालाब में डूबकर मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पूरा मामला घिरोर थाना क्षेत्र के ग्राम कोसमा हिनूद का है। रोज की तरह घर से भैंसे चराने गए बालक कमल किशोर पुत्र रिंकू जाटव उम्र 11 वर्ष निवासी कोसमा हिनूद अपने पशुओं को खेतों पर चराने के लिए गया था। करीब तीन बजे उसकी भैंस रेलवे के तालाब में चली गई। जब वह भैंसों को तालाब से बाहर निकालने का प्रयास कर रहा था, अचानक उसका पैर फिसल गया और पानी के गहरे गड्ढे में जा गिरा। बालक की आवाज सुनकर लोग इकट्ठा हो गए। तब तक बालक की मौत हो चुकी थी। परिजनों को बालक की मौत की खबर दी गई। खबर पाकर परिजनों में शोक की लहर दौड़ पड़ी। वहीं परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। सूचना पर पहुंचे एसडीएम अनिल कुमार कटियार, कोसमा चौकी इंचार्ज सोहनपाल सिंह तथा प्रभारी निरीक्षक पहलवान सिंह में पुलिस बल के साथ गए तथा पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।